सब्सक्राइब करे निलेज क्लासेज यूटूब चैनल को और दबाए इस बेल आइकान को बोर्ड एक्जाम से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सबसे पहले हेलो फैंस कैसो आप लोग स्वागत है आपका निलेज क्लासेज यूटूब चैनल में तो गाइज इस वीडियो में मैंने कंड़क्ट किया है एक एंपियर की डिफनीशन तो गाइज ये काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके ज्यामें पूछ भी देता है तो देखिए मैं इसको ट्रीकली कैसे ट्रिक पे याद करें ठीक है मैं बताओंगा एकदम ट्रीकल याद कर जाएंगे इसको दो जखिये कैसे खिता है एक एंपियर की परिवासा लिखीए अथवा पछ देता है कि एक एंपGu dhara क्या हैं तो आएजिए इसको मतलब हम समझते हैं कि इसकह कैसे निकालते हैं जखिये ऐसे तो आप परिवासा याद कर लेंगे लेकिन मैं पूरा इसको बता दे रहा हूँ कि कैसे मतलब परिवासा माल लेजिये कभी भूल भी गये तो कैसे इसे मतलब इसका परिवासा निकाल सकते हैं तो देखिए इसको जानने से पहले हमको बीदु धारा के बारे में जाना होगा तो हम जल्द से बिदुधारा यानि करेंट के बारे में जाल लेते हैं देखी आवेस परवाह की दर को बिदुधारा कहते हैं तो आवेस और आवेस क्या होता है आवेस वही या प्लस माइनस जो होता है न वही आवेस से तो वही आवेस प्रवाह की दर को बिदुधारा करते हैं बिदुधारा आई स्कल्टू ठीक है आवेस बटा समय यानि क्यूब आई टी यानि आई स्कल्टू क्यूब आई टी बिदुधारा को आई से परदस्रित करते हैं और जो हम लोग का है, अबेस उसे Q से परस्थ करते हैं। तो आई जिकल टुक्जों हो जाएगा? Q by T हो गया। तो उसके बाद देखते हैं, बीदु धारा का मातरक। बराबर किस तर निकालते हैं? अबेस हैं तो अबेस का मातरक। और नीचे यह समय है, तो समय का मात्रक, तो आवेस का मात्रक हम जानते हैं, कुलाम होता है, और समय का मात्रक सेकेंड होता है, तो नीचे आ जाते हैं, तो इसी को हम कुलाम और सेकेंड को उपर ले जाएंगे, कुलाम इंटू सेकेंड माइनस वन हो जाएगा ठीक है यह नीचे सो जो जो उपर जाएगा तो सेकेंड माइनस वन हो जाएगा अगर यहां इसक्वायर रहता नीचे सेकेंड इसक्वायर रहता तो यह उपर जाता तो यहां सेकेंड और घाते माइनस टू हो जाता ठीक है तो इसी को या इसको हम लिख सकते हैं कुलाम और ये उपर जाएगा तो प्रती हो जाएगा प्रती मने या बाटा तो कुलाम प्रती सेकेंड भी इसका मात रख हो सकता है और इसी को हम एमपियर बोलते हैं तो आप देख लिजे विदुधारा के तीन मात रख हो गए कुलाम इंट आपको पता नहीं चलेगा, ओके, तो आएए अब हम फाइनली देखते हैं एक एम्पियर की परिभासा, एक एम्पियर की डिफिनीशन, तो देखिए एक एम्पियर की जो डिफिनीशन है, वो क्या है, कैसे निकालते हैं, तो मैंने बताया, विदुधारा का मात्रक, तो केनि आवेस का मात्र कुलाम तो यहां हमने कुलाम रख दिया और टी यानी समय यानी यहां हमने सेकेंड ठीक है यहां हमने समय लिख उसे एक EMPIRE कहते हैं तो finally इसकी परिभासा हम ऐसे लिख सकते हैं जब एक सेकेंड में एक कुलाम आवेस परवाहित हो तो उसे एक EMPIRE कहते हैं तो ये काफी most important है यार तो एक EMPIRE की आप परिभासा याद कर लिजिएगा ये काफी chances है कि आपके board exam में पूछ दे तो एक बार मैं और दोहरा देता हूँ जब एक सेकेंड में एक कुलाम आवेस परवाहित हो तो उसे एक EMPIRE कहते हैं तो यही रहा आपका इस मतलब इस बिसे पर कुछ चर्चा थी एक EMPIRE की परिभासा पर दोस्तों ये समाप्त होती वीडियो तो फाइन बताई ये वीडियो आपको कैसे लगी है अगर अच्छी लेए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अज़िक सद्धिक सेयर करें तो धैक्यू गाइज